स्वागत है आप सभी का bank Expert के एक फ्रेश वीडियो में। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि एसबीआई के दो हीरो क्रेडिट कार्ड्स हैं, SBI Simply Click और SimplySave. आज मैं आपको इन दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स का डिफरेंस और benefits के बारे में बताऊंगा, क्या चार्जेस आपको लगते हैं और कौन सा Credit Card आपको लेना चाहिए, क्योंकि ये दोनों क्रेडिट कार्ड्स अलग-अलग यूजर को टारगेट करके बनाए गए हैं। तो आपके लिए कौन सा बेहतर होगा वो वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो bank Expert चैनल को। अगर आपको ये वीडियो देख के थोड़ी बहुत भी हेल्प हो तभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करिएगा। तो पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पर बेनिफिट और चार्जेस से। तो SBI Simply Click और SimplySave, ये दोनों credit cards basically life time free नहीं आते हैं। आपको एनुअली 499 प्लस जीएसटी पे करना होगा। लेकिन अगर आप एक साल में एक लाख रुपए से ज्यादा स्पेंड कर देते हो तब आपकी एनुअल फीस वेव ऑफ हो जाती है। Welcome benefit के अंदर में आपको डिफरेंस एक बहुत बड़ा देखने को मिल जाता है। सिंपली क्लिक में बेसिकली आपको 500 रुपीस का अमेजॉन वाउचर मिल जाता है welcome benefit, और SimplySave के अंदर में 2000 रिवार्ड पॉइंट्स मिलते हैं, लेकिन आपको 60 डेज के अंदर में 2000 रुपीस स्पेंड करने होंगे तभी आपको रिवार्ड पॉइंट मिल जाएंगे। अब वो जो रिवार्ड पॉइंट मिलते हैं उनको रिडीम करने के लिए भी आपको 99 प्लस जीएसटी अलग से पे करना होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो welcome benefit simply click में ज़्यादा बेटर मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर कोई रिडेम्पशन फीस आपसे नहीं लेता है बैंक। सो अभी नेक्स्ट समझते हैं यहाँ पर रिवार्ड पॉइंट्स के सिस्टम को, जिसके अंदर में आपको एक ह्यूज डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। SBI Simply Click पे जो इनके पार्टनर मर्चेंट्स हैं, अगर वहां पर आप हंड्रेड रुपीज स्पेंड करते हो तब आपको टेन रिवार्ड पॉइंट्स मिल जाता है, जैसे कि Cleartrip, Book My Show, Easy Dinner, Netmeds, Apollo और लेंसकार्ट। यहाँ पर हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पर टेन रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है। लेकिन अगर आप इस Credit Card को कहीं दूसरी जगह ऑनलाइन यूज करते हो तब आपको हंड्रेड रुपीज स्पेंड पे फाइव रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है। लेकिन अगर आप इसको कहीं ऑफलाइन यूज करते हो तब हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पर वन रिवार्ड पॉइंट मिलता है। लेकिन सेम सिनेरियो आपको SBI SimplySave के अंदर में पूरा चेंज मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप वन फिफ्टी रुपीज स्पेंड करते हो उसके अगेंस्ट में आपको टेन रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है, जैसे मूवी टिकट के लिए, डिपार्टमेंटल स्टोर, grocery या फिर dining के लिए वन फिफ्टी स्पेंड करने पर टेन रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। इसके अलावा आप इस Credit Card को कहीं पर भी यूज करो, लाइक ऑनलाइन ऑफलाइन, आपको हंड्रेड रुपीज स्पेंड पर सिर्फ वन रिवार्ड पॉइंट ही मिलेगा। इसके अलावा जो आपको रिवार्ड पॉइंट्स की वैल्यू है, one reward point equal to zero point two five पैसा आपको इन दोनों ही कार्ड्स में मिलेगा। इसके अलावा आपको इन दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में कोई भी लाउंज एक्सेस नहीं मिलता है। इसके अलावा अगर अगले बेनिफिट की बात करें तो SBI Simply Click को अगर आप एक साल में एक लाख रुपए स्पेंड करते हो तो टू थाउजेंड का क्लियर ट्रिप का वाउचर मिल जाता है। लेकिन अगर आप एक साल में दो लाख रुपए स्पेंड कर देते हो तब आपको फोर थाउजेंड का क्लियर ट्रिप का वाउचर मिलता है। जबकि SimplySave के अंदर में इस तरह की कोई भी फैसिलिटी आपको नहीं मिलती है वाउचर वाली। इसके अलावा फ्यूल सरचार्ज वेवियर तो दोनों क्रेडिट कार्ड्स में बिल्कुल सेम मिलता है, वन परसेंट का मैक्स आपको हंड्रेड रुपीज का बेनिफिट वन मंथ के अंदर में ही मिल सकता है। सो यहाँ पर जो अगला बेनिफिट है बेसिकली वो SBI Simply Click और SimplySave दोनों पर अप्लाई होता है। अगर आपके पास में किसी तीसरे बैंक का Credit Card है तो आप इन Credit Card का यूज करके अपने दूसरे वाले Credit Card का बिल पे कर सकते हैं। और एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन हो सकती है कि भाई सिंपली क्लिक और जो SimplySave credit card है जो ऑनलाइन ऑफर्स आते हैं जैसे अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर, तो यहाँ पर एप्लीकेबल होते हैं या फिर नहीं। तो ये दोनों कार्ड्स हंड्रेड परसेंट एप्लीकेबल होते हैं।
अगर कहीं पर आपको 10 परसेंट ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है एसबीआई के Credit Card पर, तो SBI Simply Click पर भी मिलेगा और SimplySave पर भी आपको वो डिस्काउंट मिलेगा। इसके बाद में जो अगला बेनिफिट आपको इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स में मिलता है, बेसिकली अगर आपकी कोई पेमेंट ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ या फिर उससे ज़्यादा है तो आप उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो, खुद से आपको एप्लीकेशन में ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इन क्रेडिट कार्ड्स का यूज करते हो कैश विड्रॉल के लिए, जब आपको मिलता है उसके थर्टी डेज के अंदर में अगर आप कैश विड्रॉल करते हो तब आपको हंड्रेड रुपीज़ का cashback मिलता है, लेकिन भाई उसके अगेंस्ट में आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का चार्ज भी लग सकता है कैश विड्रॉल पे। तो कभी भी Credit Card से आप कैश वगैरह विड्रॉल मत करना। सो अभी मैंने आपको SBI Simply Click और SimplySave credit card के बेनिफिट और चार्जेस के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो दोनों ही Credit Card की जो एलिजिबिलिटी है वो बिल्कुल सेम है। आपकी एज मिनिमम 18 इयर्स होनी चाहिए, आप सैलरीड एम्प्लॉय हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों केसेस में आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपकी जो मंथली इनकम है वो ट्वेंटी थाउजेंड होनी चाहिए और आपका जो सिबिल स्कोर है अराउंड सेवन फिफ्टी प्लस होना चाहिए। इसके अलावा आपका पैन कार्ड लग जाएगा, आधार कार्ड, वोटर कार्ड, ये कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको सबमिट करने होंगे ये Credit Card लेने के लिए। तो एलिजिबिलिटी यहाँ पर बिल्कुल सेम टू सेम ही है। अब आपको कौन सा Credit Card लेना चाहिए, तो देखिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि SBI Simply Click आप लीजिए, क्योंकि वहां पर बेनिफिट्स आपको ज़्यादा मिल जाते हैं। जैसे कि 500 का अमेजन वाउचर डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। अगर आप वन लाख रुपए स्पेंड करते हो तो आपकी एनुअल फीस वेव ऑफ तो हो ही जाती है, लेकिन आपको 2000 का वाउचर उसके अलावा एक्स्ट्रा मिल जाता है। और ऑनलाइन स्पेंड करने पर भाई यहाँ पर reward points भी आपको ज़्यादा मिल जाते हैं। अब SimplySave जो है इसकी टारगेटेड ऑडियंस है ऑफलाइन यूजर्स। अगर आप ऑफलाइन Credit Card बहुत ज़्यादा यूज़ करना पसंद करते हो उस केस में आप SimplySave देख सकते हो, पर उतना हाई मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा। बाकी अभी मैंने रिसेंटली ही SBI Simply Click credit card को कैसे अप्लाई करना है, कैसे आप ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हो, उसके बारे में वीडियो बनाई, तो यहाँ पर आपको वीडियो दिख जाएगी। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा जरूर। मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।